कि नमस्क्राइब दोट्थ स्वागत्य आप आज के वीडियो और आज अम इस वीडियो में बात करने जा रहे कि बंगाल का वर्णर धैसे जा था इस्तिर में उलत जाते तो मैंने इस इसे को ले ये छोटा सव dudes बनाया है अगर आपको वीडियो अच्छा लागे तो चैनल सब्सक्राइब परना न भूले और वीडियो लाइक करना न भूले और शेयर भी कर दीजीए तो शुरू करते हैं तो सबसे पहले आता है बंगाल का प्रतम गवंणर बंगाल का प्रतम गवंणर था रोबर्ट क्ला ओर बंगाल का अंतिम गवन्नर और कोशन हता है कि बंगाल गवन्नर कोई था तो रोबर्ट क्लाईव अंतिम गवन्नर कोह था Paperarl और बंगालका अंतिम गवन्नर कोई तो वह उसके बाध और भारत का प्रसम गवर्णर जनरल कौन था लॉर्ड विलियम बेंटिंग कौन लॉर्ड विलियम बेंटिंग भंगाल का तो अंतिम गवर्णर जनरल लॉर्ड विलियम बेंटिंग इसके बाद में आता था था भारत का तो अंतिम गवर्णर जनरल और भारत का प्रसम वैसरा वैसे गवर्णर जनरल और वायसराय एक ही थी लेकिन जब अठासो ठर्म क्रांट थी उसके बाद में जो अपना भारत को राज था सीधे ब्रिटिस क्राउंड के अंडर चला गया तो उसके बाद में वायसराय बनना सुरू हो गए और भारत का प्रिथम वायसराय था लौड क कैनिंग भारत का अंतिम गवर्णर जनरल और वायसराय दोनों कोन थे लौड कैनिंग इसके बाद में आजादी की समय सब्टनत्रा से पहले कौन था अपने लौड माउंट वेटेन और सब्सक्राइब रिख संके गवर्णर जनरल की बात की जाय तो भारति संके गवर्णर दो ही हैं पहले तो लॉर्ड माउंट बेटन जो कि आजाती के बाद भी बने रहे एक साल तो उसके बाद में आता है सी राज़ गोपालाचारी जो कि 26 जनवरी 1950 तक रहे अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो अगर जानकारी अच्छे लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर करना न भूले और दोसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद